हेलो एवरीवन, मोस्ट welcome है आप सभी का आज के सेशन में। और आज के सेशन में प्यारे साथियों, हम सभी 2024 एवं 26 का डिटेल सिलेबस इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आप में से जितने भी साथी Delhi D.el.ed एंट्रेंस एग्ज़ाम जो 2024 में होना है उसकी तैयारी कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपको शुरू से लेकर एंड तक अवश्य देखनी है। सभी सब्जेक्ट का मैं यहाँ पर सिलेबस आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। लेकिन डिस्कस करने से पहले हम जिस भी एग्ज़ाम को दे रहे हैं उसका एग्ज़ाम पैटर्न आपको पता होना चाहिए। चलिए, तो सबसे पहले मैं आपको एग्ज़ाम पैटर्न बताता हूँ, ठीक है। देखिए, एग्ज़ाम पैटर्न की अगर मैं बात करूँ तो एग्ज़ाम पैटर्न जो है ना, वो क्या कहता है, एग्ज़ाम पैटर्न है आपका कि भाई क्वेश्चन जो होंगे वो होंगे डेढ़ सौ प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। अब ये डेढ़ सौ क्वेश्चन जो आपसे पूछे जाएंगे वो किससे होंगे, तो हर सब्जेक्ट के टेन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब किस किस से पूछे जाएंगे, तो सबसे ज़्यादा वेटेज आप, आप देखोगे तो एक है आपकी टीचिंग एप्टीट्यूड, ठीक है, टीचिंग एप्टीट्यूड है आपका, और दूसरी जो है यहाँ पर देखोगे तो आप रीजनिंग यानी कि मेंटलिटी रीजनिंग की, तो ये कुल आएगी आपकी तीस नंबर की। फिर इसके अलावा हम बात करते हैं हिंदी, हिंदी आएगी आपकी टेन मार्क्स की, इंग्लिश आएगी आपकी टेन मार्क्स की, ठीक है। तो कितने हो गए, तीस और बीस पचास, जो हम ऑलरेडी कोर्स में कवर कर चुके हैं। तो जो भी साथी तैयारी करना चाहते हैं तो उनको मैंने बताया हुआ है कि nine one three triple six five four double two इस नंबर पर क्या कर सकते हो आप, जानकारी ले सकते हो व्हाट्सअप करके। तो पचास नंबर आपके ऑलरेडी क्लियर हो चुके हैं। फिर इसके अलावा ये पचास हो गए। फिर हम चलते हैं, आपसे पूछा जाता है एक ग्रुप होता है आपका सोशल साइंस का, सोशल साइंस, और दूसरा ग्रुप जो होगा वो होगा आपका साइंस का, ठीक है। तो सोशल साइंस में क्या है आपका, सोशल साइंस में आप सभी को पता होगा कि अगर हम सोशल साइंस की बात करें तो आप सभी जानते हैं इसमें आती है आपकी हिस्ट्री, जो आपसे पूछी जाएगी टेन मार्क्स की। हिस्ट्री के बाद आती है आपकी पॉलिटिकल साइंस, पॉल साइंस, ये आती है आपकी टेन मार्क्स की। फिर क्या है आपका इकोनॉमिक्स, तो इकोनॉमिक्स है आपकी टेन मार्क्स की। फिर बचा क्या, जियोग्राफी बच गया, ये आती है टेन मार्क्स की। तो ये कितने हो गए, ये हो गए चालीस नंबर। तो सोशल साइंस की अगर हम बात करें तो चालीस नंबर की। सेम साइंस को भी डिवाइड कर लेते हैं। साइंस की अगर मैं बात करूं तो ये है फिजिक्स, फिजिक्स आएगी आपकी टेन मार्क्स की। केमिस्ट्री ये आएगी आपकी टेन मार्क्स की, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो आएगी आपकी टेन मार्क्स की, और एक आएगा आपका कंप्यूटर जो साइंस के अंदर ही है। ये हो गया आपके कितने, ये हो गया आपके चालीस, ठीक है भाई, चालीस चालीस अस्सी आठ पाँच एक सौ तीस नंबर ये आपके बन जाते हैं, ठीक है, ठीक है ना। अब इसमें क्या है, ये करंट अफेयर होगी, किसकी? करंट अफेयर और जीके, ये है आपकी कितने की दोस्तों? ये है आपकी टेन मार्क्स की, ठीक है। तो ये बन जाता है, आई थिंक कुछ रह गया, हाँ एक चीज़ रहेगी, क्योंकि ये नंबर जो बन रहे हैं वो कितने बन रहे हैं, पचास, चालीस, नब्बे, सौ, एक सौ तीस, तो मैथ भी तो है आपका, तो ये हो गए एक सौ चालीस और दस नंबर की आपकी हो जाएगी जी के जी एस, तो ये बन जाते हैं एक सौ पचास। समझ लीजिए एक बार दोबारा से कर देता हूँ। देखो टीचिंग एप्टीट्यूड रीजनिंग तीस number, Hindi English ten ten marks, तो ये हो गए हमारे पचास, ठीक है। पचास में से चालीस नंबर सोशल साइंस, हर मैंने आपको बता दिया, history, political science, economics, geography, ये कितने हो गए आपके चालीस और पचास नब्बे। फिर मैंने आपको बताया था साइंस का पार्ट, ये सभी आते हैं टेन टेन मार्क्स के, तो ये हो गए आपके आठ पाँच तेरह, एक सौ तीस नंबर, एक सौ तीस ये हो गए। अब बचे दो सब्जेक्ट, एक है आपका मैथ जो आएगा आपका टेन मार्क्स का, और एक है आपका जी के करंट अफेयर जो टेन मार्क्स की आएगी, तो कुल हो गया हमारा एक सौ पचास। इस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं आपके, ठीक है। तो ये होप सो आपको एग्जाम पैटर्न समझ आ गया। सभी की बात करें तो यहाँ पर टीचिंग एप्टीट्यूड और रीजनिंग का यहाँ पर जैसे थ्री थर्टी मार्क्स का है, अभी दिखाऊंगा अभी मैं आपको, तो आप उसे देख पाओगे। तो ये सारी चीज़ें बता दी। तो सबसे पहले हम जो डिस्कस करेंगे वो सिलेबस मैं आपको बताऊंगा कि आपको मैथ में क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। तो देखिए मैथ की अगर हम बात करें तो ये आपसे पूछा जो जाएगा दोस्तों, सबसे आसान अगर कोई है तो वैसे इसमें मैथ ही लग रहा है सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो ये है आपका टेन मार्क्स का आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। कौन कौन से टॉपिक होंगे, सबसे पहले अगर हम बात करें तो आप पहली प्रायोरिटी जो है मतलब नंबर सिस्टम, फिर L C M S C F, percentage, profit loss, ratio proportion, discount, work and time, elementary algebra, data handling और सिंप्लीफिकेशन, ठीक है। तो ये अगर देखोगे आपके दस ही टॉपिक बनते हैं, दो चार छः आठ दस, टेन टॉपिक हैं। तो एक से ये मान लीजिए एक से दो प्रश्न हर टॉपिक में बन सकते हैं। तो भाई ये आपका आपको पढ़ना है, ठीक है। तो मैथ की क्लासेस वैसे अब आपकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी, मतलब क्लासेस शुरू हो जाएंगी मैथ की भी। तो ये जो टॉपिक बचे हैं बहुत जल्दी हो जाएंगे कवर, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो मैथ का सिलेबस आपका करना है, ये पढ़ना है आपको। दूसरे नंबर पर अब हम बात कर लेते हैं जो थर्टी मार्क्स का आपसे पूछा जाएगा वो है जनरल मेंटलिटी एबिलिटी, जो मैंने आपको बताई भी थी, क्योंकि रीजनिंग और क्या है टीचिंग एप्टीट्यूड, ये टोटल है तीस मार्क्स का, ठीक है। तो अगर हम बात करें जनरल मेंटल एबिलिटी में क्या है, आपकी वर्बल और नॉन वर्बल रीजनिंग दोनों आएगी, जिसमें लॉजिकल और एनालिटिकल रीजनिंग भी पूछी जा सकती है एज पर द सिलेबस. फिर एप्टीट्यूड एंड एटीट्यूड रिगार्डिंग क्या है, एजुकेशन से रिलेटेड होना चाहिए, जिसमें से कुछ एजेंसी इन्होंने वैसे डाल रखी है, अमूमन यहाँ से क्वेश्चन मैंने देखे तो नहीं है, लेकिन टीचिंग एप्टीट्यूड आपको पढ़ना है। अब कौन कितने का आएगा ये एग्जाम के ऊपर ही डिपेंड करता है। तो ये सारा सिलेबस आपका कवर है, ये तो मैंने करा दिया है आपको। टीचिंग एप्टीट्यूड ऑलरेडी फिनिश है आपका कोर्स में, आप देख सकते हो। और रीजनिंग का भी ऑलमोस्ट फिनिश है, तो ये थर्टी मार्क्स का ये भी आपका कंप्लीट है, ठीक है। इसके बाद जो है हम बात करते हैं लैंग्वेज पे। लैंग्वेज क्या है आपकी आएगी, इंग्लिश है और हिंदी है, जो टेन टेन मार्क्स की आएगी। तो इंग्लिश और हिंदी में क्या है, दोनों का सिलेबस वैसे समझ लीजिए वही है। एरर आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सेंटेंस अरेंजमेंट है, कुछ वोकेबलरी आपसे जो आपके विलोम शब्द वगैरह होते हैं ये आपसे पूछे जाएंगे। फिर इसके अलावा यहाँ पर ये इधर उधर फैला हुआ है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ अलग तरीके से। फिर आपको ऑर्डर ऑफ सेंटेंस आ जाएंगे, कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन आ जाएंगे, order of word in sentence आपसे पूछा जाएगा। तो लैंग्वेज की अगर हम बात करें टेन प्लस टेन यानी कि दस दस नंबर की आपसे पूछी जाएगी, तो ये बीस नंबर की हो जाती है। तो देखो भाई ये लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों हम फिनिश कर चुके हैं। तो आप देखोगे टीचिंग एप्टीट्यूड मैंने आपको करा दिया है, ठीक है। रीजनिंग आपकी ऑलरेडी फिनिश है, हिंदी आपकी फिनिश है, इंग्लिश आपकी फिनिश है। तो तीस और बीस पचास नंबर तो हमारे यहीं पर फिनिश हो गए, ठीक है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। तो नेक्स्ट टॉपिक में हमने रख लिया सोशल साइंस को। सोशल साइंस में सबसे पहले हिस्ट्री में क्या क्या पढ़ना है। हिस्ट्री में आपको फोर्सेज के बारे में पढ़ना है जो मॉडर्न शेपिंग वर्ल्ड से रिलेटेड है आपकी, ठीक है। फिर क्या क्या डिस्कवरी हुई, क्या क्या एक्सप्लोरेशन हुआ है इसके बारे में। फिर कुछ सिविलाइजेशन है हमारी, उनके बारे में आपको पढ़ना है। फिर कुछ फ्रीडम मूवमेंट है इनके बारे में। फ्रेंच रेवोल्यूशन, रशियन रेवोल्यूशन के बारे में पढ़ना है। फाइव ईयर प्लान आपको पढ़ना है। अब देखो ना, फाइव ईयर प्लान वैसे हम इकोनॉमिक्स में पढ़ते हैं, लेकिन हिस्ट्री में यहाँ पर दे रखा है, तो मैंने नोट्स में आपको कंप्लीटली ये बना हुआ है। यूनाइटेड यूएनओ मतलब यूनाइटेड नेशन के बारे में, यूएनओ नहीं भाई, हाँ मतलब यू यूनाइटेड नेशन के बारे में आपको पढ़ना है। पंचशील के बारे में, Panchayati Raj, democracy, socialism, communism, Indian freedom movement के बारे में, भूदान सर्वोदय, नेशनल इंटीग्रेशन वेलफेयर, फिर महात्मा गांधी जी की कुछ बेसिक टीचिंग स्किल है, इनके बारे में पढ़ना है। फिर दूसरा पॉलिटिकल साइंस में आपको क्या पढ़ना है, पार्लियामेंट है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, राइट एंड ड्यूटीज है, स्टेट यूनियन टेरिटरी है, federalism, power sharing, democracy, discovery, इस क्या क्या चैलेंज है, जेंडर रिलीजन है, पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन है, इन सब के बारे में क्या है आपको पढ़ लेना है। फिर ज्योग्राफी पे आ जाते हैं। ज्योग्राफी में आपको क्या क्या पढ़ना है भाई, अर्थ के बारे में पढ़ना है, इसका शेप साइज के बारे में पढ़ना है, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड सोइल है, इसके टाइप्स के बारे में पढ़ना है, types of climate, international date line है, मेजर नेचुरल रीजन्स हैं, movements of earth their effect है, regional geography of India, climate, natural vegetation, mineral और पावर रिसोर्स के बारे में पढ़ना है, ठीक है। एग्रीकल्चर इंडस्ट्रीज और origin of earth rocks classification, इनके बारे में, important sea ports and man sea land और इन सभी के बारे में, सी वगैरह के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। फिर आइटम जो है इंडिया में क्या है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होते हैं, उनके बारे में पढ़ना है। फिर आपको इकोनॉमिक्स आ जाती है। इकोनॉमिक्स में क्या है आपका, जैसे जीडीपी है, है ना, जीएनपी है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, एसडीआई, इंडियन इकोनॉमी के सेक्टर हैं, इकोनॉमिक्स प्लानिंग है, इंडियन बजट है, इकोनॉमिक वोकेबुलरी है, है ना, लिबरलिज्म, लिबरलाइजेशन है, ह्यूमन डेवलपमेंट है, नेशनल इनकम है, ग्रोथ एंड चेंजिंग है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट है। तो ये आपके फोर्टी मार्क्स यहाँ से कवर आपको करने हैं। जनरल साइंस में अगर हम बात करें तो ये फिजिक्स का सिलेबस है, physical property of state of matter, modes of transference of heat, mass, weight, volume, sound, wave and their property के बारे में, डेंसिटी, स्पेसिफिक ग्रेविटी के बारे में पढ़ना है, रिफ्लेक्शन एंड आपको रिफ्रैक्शन के बारे में पढ़ना है, ठीक है, मिरर लेंसेज के बारे में पढ़ना है, human eye, motion of object के बारे में पढ़ना है आपको। तो ये आपको फिजिक्स में पढ़ना है, ठीक है। फिजिक्स का कुछ पोर्शन इन्होंने नीचे दे रखा है क्योंकि अदर इधर उधर डाला हुआ है। तो natural, artificial magnet, velocity, property of magnet, Newton's law, forces, momentum, gravitation, simply electric circuit, elementary, ये इन सभी के बारे में क्या है आपको पढ़ना है। फिर केमिस्ट्री कर लेते हैं फिजिक्स के बाद, यहाँ पर आपको ये सारे टॉपिक पढ़ने हैं, एसिड है, basis, salts, carbon, different form कौन सी है इसकी, फिजिकल केमिकल चेंजेस, फर्टिलाइजेशन, इनके बारे में पढ़ना है, एलिमेंट्री है, material use in preparation of substances like soap, glass, ink, paper, cement, paint, इन सभी के बारे में पढ़ना है, मिक्सर के बारे में पढ़ना है, कंपाउंड्स, एलिमेंट्री आइडिया के बारे में। फिर बायोलॉजी की आप कर लेते हैं। बायो में आप देखोगे तो आपको कुछ कॉमन जो है आपको क्या पढ़ना है, जैसे कॉजेज और प्रिवेंशन है इनके बारे में पढ़ना है, लिविंग नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में, फूड सोर्स ऑफ एनर्जी के बारे में, सेल्स के बारे में पढ़ना है, प्रोटोप्लाज्म, टिश्यूज, इन सब के बारे में पढ़ना है, फूड के बारे में पढ़ना है आपको, ग्रोथ, रिप्रोडक्शन, प्लांट और एनिमल दोनों में बैलेंस डाइट और elementary knowledge of human body, इसके ऑर्गन्स के बारे में आपको पढ़ना है। कंप्यूटर की बात करें तो कंप्यूटर में ऑलरेडी वैसे मैंने करा दिया है ये, तो कंप्यूटर के बारे में पढ़ना है आपको, hardware, computer memory, data representative, इन सब के बारे में क्या है आपको पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पर कुछ और आपको मिलेगा क्योंकि ये ऊपर नीचे सिलेबस आप देखोगे तो मिलेगा, जैसे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है, ऑपरेटिंग है, सर्च इंजन है, इन सब के बारे में क्या है आपको इसमें पढ़ना है। तो ये सारा आपका फिजिक्स और उसका हो गया, ठीक है भाई, साइंस पोर्शन। फिर जीके में आ जाते हैं। जीके में अगर हम बात करें तो कुछ प्राइज एंड अवार्ड होते हैं, ठीक है, नॉलेज जो इंडिया में रिसेंट में कुछ इवेंट हुए हैं उनके बारे में, प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी है इनके बारे में, कल्चर एक्टिविटीज़ हैं, स्पोर्ट्स एक्टिविटी है, करंट इंपॉर्टेंट वर्ल्ड इवेंट है, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, आपको पढ़ना है, ठीक है। अब आपको मैंने इतना सारा सिलेबस तो बता दिया, ठीक है, लेकिन दोस्तों हर बार क्या है किसी सब्जेक्ट की ये वेटेज ज़्यादा दे देते हैं, कभी कम। जैसे कभी-कभी, जैसे सोशल साइंस में आर्टिकल ज़्यादा दे दिए, ये आर्टिकल किससे रिलेटेड है। कभी-कभी ये टीचिंग एप्टीट्यूड बहुत कम वेटेज दे देते हैं, है ना, कभी रीजनिंग के ज़्यादा दे दिए, मैथ कभी ज़्यादा दे देते हैं, ठीक है। तो भाई वेटेज का कुछ पता नहीं है, एग्जामिनर कैसे एग्जाम सेट करता है, क्योंकि ये सारे टॉपिक कहाँ से पढ़ना है, इसके बेस पे ही आपके हमारे नोट्स बने हुए हैं। बेटर है आप पढ़ना है तो नोट्स ले लीजिए, कोई बेस्ट बुक है नहीं। और फिर क्वेश्चन की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, सफलता का बस यही मंत्र है। तो देर ना करें, सिलेबस मैंने डिस्कस बता दिया है, ये सिलेबस आपको ग्रुप पे मिल जाएगा, ठीक है भाई। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच। और डिटेल कोई कुछ रह गया हो तो आप इस सिलेबस को अच्छे से एक बार नोट डाउन यानी कि पढ़ लीजिए। Thank you.